यह उसके एक चिन है एक निशान है चाहे वो नरेंद्र मोधी जी की सरकार हो चाहे वो शिवराज जी की सरकार हो चाहे वो किसी भी बीजेपी की सरकार हो उन सरकारों के दिल में हिंदुस्तान के किसान के लिए इतनी सी जगा नहीं है ये सच्चाई है ढाई लाग करोर रुप्या हिंदुस्तान के पंद्रा सबसे बड़े उद्योग पतियों का माव किया जा सकता है मगर हिंदुस्तान के करोडों किसानों का एक रुप्या नहीं माव किया जा सकता है दिन भर दिन भर चीफ मिनिस्टर और प्रदान मंत्री बाशन देते हैं रोजगार की बात करते हैं किसानों की पूजा करते हैं अलग-अलग चीजों के बारे में बोलते हैं मगर जब किसान कड़ा होता है कहता है हमें सही दाम चाहिए हमारा कर्जा माफ कीजिए हमारे साथ खड़े होईए तो नरेंद्र मोदी जी और मद्यप प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कहते हैं हमारे पास आपके लिए कोई समय नहीं है हमें और कुछ करना है हम आपकी बात नहीं सुनने वाले हैं आपको जो बोलना है आप बोलो हमें कुछ और करना है आप याद कीजिए UPA की सरकार थी किसान हमारे पास आए किसानों ने हिंदुस्तान के किसान का डेलेगेशन आया और उन्हें ने हमसे कहा देखिए अमीर व्यक्ति होता है बैंक के दर्वाजे उसके लिए खुले होते हैं रेड कारपेट होता है सीधा अंदर जाता है कहता है मुझे लोन चाहिए हमारे लिए दर्वाजा बंद है आपने हमसे कहा कि हमारा आप कर्जा माफ कीजिए और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दस दिन के अंदर बारा दिन नहीं लगे दस दिन के अंदर यू पिए की सरकार ने सत्तर हजार करोर रुपेश आपका कर्जा माफ करके दे दिया और मैं स्टेज से मनसौर के किसानों को इन परिवारों को और हिंदुस्तान के किसानों को बताना चाहता हूँ कमलनाज जी यहां बेटे है सिंधिया जी बेटे है कॉंग्रेस पार्टी के नेता बेटे है मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ इस स्टेज से जिस दिन मध्यप्रदेश में कॉंगरेस पार्टी की सरकार आएगी उसके बाद आप दस दिन गिनना और दस दिन के अंदर गैरंटी करके कह रहा हूँ यहाँ पे आपका कर्जा माफ हो जाएगा 11 दिन नहीं लगेंगे 10 दिन के अंदर कर्जा माफ हो जाएगा और दूसरी बात कहना चाहता हूँ ये जो यहाँ किसान के परिवार आए है ये जो यहाँ किसान के परिवार आए है मैं आपको कहना चाहता हूँ और खास तोर से उस महिला से कहना चाहता हूँ जैसे आज मेरी बात हुई जैसे ही यहां कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी दस दिन के अंदर आपको नियाय मिलेगा और जिन लोगों ने आप पे गोली चलाई है उनके खिलाफ हम कारवाई करके दिखाएंगे हिंदुस्तान के किसान ने इस देश को खड़ा किया है अगर आज इस देश में सब लोग खाना खाते हैं भोजन मिलता है तो कोई बड़े उद्योग पतियों ने ये काम नहीं किया है ये काम हिंदुस्तान के किसानों ने हिंदुस्तान के मज़ूरों ने और उनके परवारों ने किया है और अगर हम हिंदुस्तान के किसानों की रक्षा नहीं कर सकते है तो हमारी सरकारों का कोई मतलब नहीं है पहला काम हिंदुस्तान के किसानों की रक्षा हिंदुस्तान के किसानों की परवारों की रक्षा करने का है अब ही मुझे बताया गया है कि 1200 किसानों ने मद्यप्रदेश में आतम हत्या की एक के बाद एक, एक के बाद एक मन्सौर के किसान, मद्यप्रदेश के किसान आतम हत्या कर रहे है आप मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ 1200 किसानों ने आतम हत्या की क्या हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों ने लाकों करोड का इन पिय है डाई लाक करोड रुपे नरेंद्र मोधीटि ने स्वायम उनको दिया क्या इन लोगों के परिवारों में किसी ने आतम हत्या की एक व्यक्ति ने आतम हत्या ने की किसान पर कर्ज होता है किसान को बताया जाता है जाओ आतम हत्या करो हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों कर कर्ज होता है लाकों करोड रुपे का इन पिय होता है सरकार कहती आईए आपका नाम विजय मालिया है आईए हम आपसे सौधा करते हैं आपने 9000 करों रुपे चोरी किया लेओ 5000 करों रुपे और आपका नाम ललित मोदी है लेओ थोड़ा पैसा लो वापस आ जाओ आपका नाम नीरव मोदी है चलो लेओ 35000 करों रुपे लो भाग जाओ